नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। शुरुआत करेंगे Uttarakhand बुलेटिन की। कुंभ मेले की उपेक्षा का आरोप लगाते हुए Uttarakhand के पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat ने कहा है कि वह कुंभ मेले की उपेक्षा से बेहद दुखी हैं। Harish Rawat ने कुंभ के आयोजन को लेकर केंद्र और प्रदेश सरकार को कटघरे में खड़ा किया है। फेसबुक पर Harish Rawat ने लिखा है कि केंद्र और राज्य सरकार के स्तर से कुंभ की उपेक्षा पर दुखी हूं। Harish Rawat कुंभ नगरी हरिद्वार पहुंचे हैं, जहां उन्होंने गंगा स्नान किया। इसके बाद उन्होंने ganga poojan भी किया, जिसके बाद वह विभिन्न अखाड़ों के संतों से मुलाकात करेंगे। और वहीं हल्द्वानी की गौला नदी समेत जिले के अन्य नदियों का जलस्तर लगातार घटता जा रहा है। आने वाले ग्रीष्मकालीन सीजन में पानी की किल्लत से हल्द्वानी शहर को जूझना पड़ सकता है। अगर हल्द्वानी शहर की बात की जाए, जहां शहर की आबादी को प्रतिदिन 32 एमएलडी पानी की जरूरत होती है, जिसको जल संस्थान गौला नदी और ट्यूबवेलों से पेयजल आपूर्ति कराता है। वहीं गौला नदी के घटते जलस्तर पर जिला प्रशासन भी अपनी नजर बनाए हुए है। जिलाधिकारी सविन बंसल का कहना है कि पिछले वर्ष के मुकाबले इस वर्ष बर्फबारी और बारिश देखने को कम मिली है। Uttarakhand में कोविड के उनतालीस नए मरीज मिले हैं, जबकि एक शख्स ने महामारी से दम तोड़ दिया है। यह प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किए गए बुलेटिन के अनुसार उनतालीस मरीजों के मिलने के साथ ही प्रदेश में कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या बढ़कर पिचानवे हजार सात सौ इकतालीस हो गई है। ताजा मामलों में सर्वाधिक सत्ताईस Dehradun जिले में सामने आए हैं, जबकि हरिद्वार में छह और नैनीताल में तीन मरीज मिले हैं। राजधानी Dehradun में मौसम साफ बना हुआ है। पहाड़ी इलाकों में धूप खिली हुई है। वहीं दिन भर धूप खिलने के साथ ही राज्य के इलाकों में सुबह शाम कड़ाके की सर्दी भी पड़ रही है। रायवाला, हरिद्वार और ऊधमसिंह नगर में कुछ इलाके हैं जहां पर आज सुबह घना कोहरा छाया रहा। कोहरे की वजह से इन इलाकों में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। इतना ही नहीं, सुबह हाईवे पर वाहनों को लाइट का सहारा लेना पड़ रहा है। लोहाघाट बंदीगृह में एक कैदी ने फंदा बनाकर आत्महत्या कर ली है। आत्महत्या करने वाले व्यक्ति बीते चौदह दिनों से बनबसा की एक किशोरी के अपहरण और दुष्कर्म के आरोप में जेल में था। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है। शख्स पर एक किशोरी का अपहरण और दुष्कर्म करने का आरोप था। देवलादल क्षेत्र में आदमखोर guldar ने घास काटने गई एक महिला को मौत के घाट उतार दिया, जिसके बाद इलाके में सनसनी फैल गई। क्षेत्र में सिर्फ सवा महीने के भीतर guldar ने तीन महिलाओं को मौत के घाट उतार डाला है और दो महिला को गंभीर रूप से घायल कर दिया था। आदमखोर guldar को मारने के लिए शिकारी लगातार जंगल में कॉम्बिंग कर रहे हैं। आदमखोर guldar को मारने के लिए पूरे प्रयास किए जा रहे हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।